नमस्कार, आपका स्वागत है Neetu Indian Kitchen में। आज हम बनाएंगे chicken seekh kebab और साथ में ही मैं आपको दूंगी बहुत ही important tips related to the recipe. तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके लिए हमें चाहिए आधा किलो चिकन Keema. ये मैंने मार्केट से मंगाया था, उसके बाद भी मैंने एक बार ग्राइंड किया है ताकि ये थोड़ा और मिन्स हो जाए। जितना बारीक होगा कबाब के टूटने के चांसेस कम हो जाते हैं। साथ में लेंगे एक medium size अनियन का पेस्ट, एक tablespoon ginger garlic paste, तीन चॉप्ड हरी मिर्च, एक टेबलस्पून मैंने काबुली चना का पाउडर लिया है, आप besan भी ले सकते हैं। चॉप्ड हरा धनिया हाफ कप। साथ में कुछ ड्राई मसाले लेंगे, नमक एक टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून, कुटा हुआ भुना जीरा हाफ टेबलस्पून, हल्दी वन फोर टीस्पून, कुटा हुआ सूखा धनिया वन टेबलस्पून। चिकन में अब सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, प्याज, लहसुन अदरक का पेस्ट, हरी मिर्चें, धनिया, Chickpeas powder, कुटा हुआ सूखा धनिया, लाल मिर्च, हल्दी, कुटा हुआ भुना जीरा और नमक। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले कीमे के साथ अच्छे से कंबाइन हो जाएं। जब भी आप Keema यूज़ करने लगें तो उसे दो तीन बार अच्छे से वॉश ज़रूर कीजिएगा और एक्सेस वाटर उसका हटा दीजिएगा ताकि हमारे कबाब टूटेंगे नहीं। ये देखिए रेडी हो गया है। आप चाहें तो ऐसे बारबेक्यू वाले स्टील के आप स्क्यूअर्स यूज़ कर सकते हैं। मैं आज वुडन स्क्यूअर्स यूज़ करूँगी। इसको मैंने एक घंटे पहले पानी में डिप करके रख दिया था। सबसे पहले हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लेंगे, अच्छे से रब करेंगे। अब कीमे का थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे रोल का शेप देते हैं। इसे स्क्यूअर के आसपास रैप कर देंगे अच्छे से और फिंगर से प्रेस करते हुए हम सीख कबाब का शेप देंगे इसे। ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसा लुक आ रहा है इसका और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। एक तो जब भी हम घर पे बनाते हैं तो हमें पता है हमने अच्छे से वॉश किया है, अच्छे मसाले यूज़ करे हैं, सब साफ़ सुथरा है। मैंने एक तैयार कर दिया है, सारे कीमे के ऐसे ही तैयार कर लेंगे। इतनी क्वांटिटी में बारह सीखें रेडी हुई हैं। अब एक टिप देती हूँ आपको, इसको हम ऐसे ही डायरेक्ट हीट देंगे जिससे क्या होगा, ये ज़्यादा फर्म हो जाएंगे और शेप इनकी ख़राब नहीं होगी। ऐसे हम इनको थोड़ा सा डायरेक्ट हीट देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं देना है, हल्का हल्का आपको पता चल जाएगा, हल्का सा कलर चेंज होगा इसका। अगर आप टच करके देखेंगे तो आपको ये स्टिकी भी नहीं लगेंगे, थोड़ा कच्चापन कम हो जाएगा।
चारों तरफ से हल्की हल्की हीट देनी है। इनसे ये बिल्कुल शेप नहीं ख़राब होगी और बिल्कुल सेट हो जाएंगे। ये देखिए, पास से दिखा रही हूँ मैं आपको। ऐसे ही सारे सीख कबाब को डायरेक्ट हीट दे के रेडी कर लेंगे। अभी इस टाइम इतने सेट हो चुके हैं कि आप आराम से सीखें भी निकाल सकते हैं इसकी। एक एक करके इसकी सबकी सीखें निकाल देंगे। इनकी शेप भी नहीं ख़राब होगी इस टाइम।
एक और टिप देती हूँ, आप ऐसे इनको फ्रीज़ भी कर सकते हैं और जब भी आपका मन करे आप निकाल के बस इसे फ्राई कर लीजिए।
ऐसे रेडी करने के बाद आप इसे बेक भी कर सकते हैं, बारबेक्यू भी कर सकते हैं, डीप फ्राई भी कर सकते हैं और shallow fry भी कर सकते हैं। आज हम इन्हें Pan पे बनाएंगे तो उससे पहले कोल इफेक्ट दे देते हैं ताकि थोड़ा बारबेक्यू का इफेक्ट आ जाए। इसके लिए सेंटर में एक बोल रखूँगी और उसमें जलता हुआ कोल, इस पर एक चम्मच ऑयल डाल देंगे और इसे कवर कर देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and also press the bell icon for further notifications. 10 से 15 मिनट हो गए हैं, चलिए हटा के देखते हैं। ये देखिए, अब बस ये रेडी हैं बिल्कुल Pan फ्राई करने के लिए। आप इस ग्रिल वाले Pan पे भी बना सकते हैं, लाइंस आ जाएंगी, बट मैं नॉर्मल Pan पे बनाऊंगी आज। इस पर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे क्योंकि हम shallow fry कर रहे हैं।
कबाब को मीडियम फ्लेम पे shallow fry करेंगे हम और ये बहुत ही कम तेल में रेडी हो जाएंगे। बीच बीच में हिलाते रहेंगे। और अगर आप मटन सीख कबाब बनाना चाहते हैं तो मटन Keema यूज़ करके सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे और आपके मटन सीख कबाब रेडी हो जाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी और juicy लगते हैं। आप इन्हें ग्रीन चटनी के साथ सर्व करिए।
गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हम इसे थोड़ा सा फ्राई करते रहेंगे।
आप लोग भी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कैसी लगी।
ये बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। चलिए इन्हें सर्व करते हैं ग्रीन चटनी के साथ। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें and please subscribe my channel, also hit the bell icon for future notifications. मिलती हूँ अगली वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।